Hello friends, welcome to A24 Knowledge a official YouTube channel. आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे बिहार स्कूल एग्जामिनेशन बोर्ड की न्यू नोटिफिकेशन, जो कि फ्रेंड्स यहाँ पर जारी की गई है Bihar STET 2024 Notification के लिए, जिसके लिए आप Online अप्लाई कर सकते हैं। और इससे रिलेटेड सारी जानकारी आपको फ्रेंड्स वीडियो डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी Jobrasta डॉट कॉम पर, वहां पर जाकर आप इसकी डिटेल्स को चेकआउट कर पाएंगे। साथ में फ्रेंड्स जैसे ही इसका फॉर्म अप्लाई का लिंक एक्टिवेट होगा, फॉर्म अप्लाई का वीडियो भी आपको प्रोवाइड कर दिया जाएगा कि कैसे आप स्टेप बाय स्टेप फॉर्म को अप्लाई कर पाएंगे। बात करेंगे यहाँ पर इस वीडियो में Bihar STET 2024 Notification की डिटेल्स के बारे में, आपकी Eligibility कंडीशंस के बारे में, Qualification के बारे में, इसके एग्जाम पैटर्न के बारे में। और इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अपडेट्स मिल सके। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, ये इसका ऑफिशियल नोटिस है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति का, जो कि विज्ञप्ति संख्या पी आर चार सौ बयालीस स्लैश दो हज़ार तेईस है, जिसमें माध्यमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा एस्टेट 2024 के आयोजन के लिए आपको यहाँ पर इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। अब यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, जो वैकेंसीज है इसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी दी गई है। सबसे पहले आपको यहाँ पर देखिए एस्टेट 2024 के बारे में बताया गया है कि जो पात्रता परीक्षा है उसके प्रश्न बहुविकल्पीय होंगे, प्रत्येक प्रश्न एक अंक का होगा और नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। इसके अलावा नीचे आपको यहाँ पर शैक्षणिक योग्यता दी गई है, साथ में आपको विषय समूह यहाँ पर दिए गए हैं। तो सामान्य विषय में आपको पोस्ट कोड मिल जाता है जो कि विषय कोड आपका है, और शैक्षणिक योग्यता आपको यहाँ पर देखने को मिल जाती है। तो यहाँ पर फ्रेंड्स क्वालिफिकेशन आपको यहाँ पर चेक कर लेना है, आप इनमें से किस क्वालिफिकेशन के अंतर्गत आवेदन करना चाहते हैं। आपको यहाँ पर देखिए सारी जानकारी पेपर वन और पेपर टू की मिल जाती है। अगर आपको यहाँ पर पढ़ने में कोई भी प्रॉब्लम आ रही है, अगर आपको यहाँ पर, तो आप Jobrasta डॉट कॉम पर जाएंगे तो आप स्क्रॉल करते हुए नीचे आते हैं तो यहाँ पर देखिए सामान्य विषय जो आपको दिए गए हैं, सब्जेक्ट कोड और जो शैक्षणिक योग्यता है वो आपको यहाँ पर दी गई है। जैसे आपके जो भी सब्जेक्ट दी गई हैं उस विषय समूह में कम से कम पचास परसेंट अंक के साथ स्नातक की या स्ना-, स्नातकोत्तर की डिग्री आपके पास होनी चाहिए, साथ में बीएड आपके पास होना चाहिए। ऐसे ही फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको यहाँ पर कहा गया है जो शारीरिक शिक्षा है इसमें आपके वैकल्पिक विषय के रूप में शारीरिक शिक्षा के साथ पचास परसेंट अंकों सहित शारीरिक शिक्षा में स्नातक उपाधि हो या उसके अतिरिक्त जो भी शैक्षणिक योग्यता आपको दी गई है वो आप फुलफिल करते हो, आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। तो यहाँ पर फ्रेंड्स आपको देखिए सब्जेक्ट्स को चेक करना है, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स आपकी यहाँ पर हैं, उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको ये Eligibility कंडीशंस को पढ़ना होगा और इसमें आप जिस भी सब्जेक्ट के अंतर्गत आवेदन करना चाहते हैं वो आप आवेदन कर सकते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको फ्रेंड्स यहाँ पर आपके जो सब्जेक्ट ग्रुप है वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको यहाँ बताया गया है कि आवेदक भारत का नागरिक होना चाहिए, मतलब ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एज जो है वो फ्रेंड्स यहाँ पर न्यूनतम जो आयु है वो इक्कीस वर्ष की होगी और ये एक आठ दो हज़ार को काउंट की जाएगी। एक आठ दो हज़ार चौबीस को फ्रेंड्स जो जनरल कैंडिडेट हैं उनके लिए जो अपर एज है वो सैंतीस साल मेल कैंडिडेट के लिए और फीमेल के लिए चालीस साल रहेगी। पिछड़ा वर्ग के पुरुष व महिला के लिए भी चालीस साल रहेगी। अति पिछड़ा वर्ग पुरुष व महिला के लिए चालीस साल, अनुसूचित जाति के पुरुष या महिला के लिए बयालीस साल और अनुसूचित जनजाति के पुरुष व महिला के लिए बयालीस साल आपका एज क्राइटेरिया रहेगा। ये ध्यान रखिएगा जो कट ऑफ डेट है वो एक आठ दो हज़ार चौबीस आपकी यहाँ पर रहती है। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपको उत्तरांक दिए गए हैं, तो सामान्य कैटेगरी, पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, एस सी एस टी महिला के लिए न्यूनतम जो उत्तरांक हैं वो आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। इसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए आपकी एप्लीकेशन फीस जो लगने वाली है वो paper one and paper two के अकॉर्डिंग आपकी लगेगी। अब देखिए अगर आप पेपर वन या पेपर टू उनमें से कोई एक सब्जेक्ट चूज करते हैं तो सामान्य वर्ग, आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग और आपके पिछड़ा वर्ग, अत्यंत पिछड़ा वर्ग के लिए नौ सौ साठ रुपये है और एस सी एस टी के लिए और दिव्यांग के लिए सात सौ साठ रुपये है। अगर आप फ्रेंड्स दोनों पेपरों के लिए आवेदन करते हैं तो चौदह सौ चालीस रुपये फीस है सामान्य वर्ग के लिए और आपके ई डब्ल्यू एस के लिए या पिछड़ा वर्ग के लिए, और S C S T P H के लिए भी ग्यारह सौ चालीस रुपये फीस आपकी यहाँ पर लगेगी। इसके अलावा फ्रेंड्स नॉर्मलाइजेशन भी आपका यहाँ पर एक्टिवेट रहेगा, तो नॉर्मलाइजेशन भी आपको यहाँ पर देना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स यहाँ पर देखिए जो आपको बताया गया है परीक्षा की जो अवधि है वो डेढ़ सौ मिनट की रहेगी, मतलब ढाई घंटे का आपका पेपर होगा। Online परीक्षा आवेदन पत्र भरने के लिए 14 दिसंबर 2023 से आपका लिंक एक्टिवेट हो जाएगा और ये शाम साढ़े चार बजे से लिंक आपका एक्टिवेट होगा और 2 जनवरी 2024 तक आप इसमें आवेदन कर पाएंगे। इसमें फ्रेंड्स आवेदन पत्र भरने की जो विधि है उसमें सबसे पहले आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा, जिसमें फ्रेंड्स रजिस्ट्रेशन न्यू कैंडिडेट का आपको लिंक मिलेगा, उसमें आपको जाकर रजिस्ट्रेशन करना है। इसके बाद आपको एसएमएस के माध्यम से ओटीपी भेजा जाएगा, ओटीपी डालकर आप रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट करेंगे। इसके बाद फ्रेंड्स आपको फॉर्म भरना है। फॉर्म अपने रजिस्टर मोबाइल नंबर व पासवर्ड के सहयोग से आप लॉगिन कर सकते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको इसमें आवेदन करना होगा। आपकी फोटोग्राफ एंड सिग्नेचर आपको अपलोड करने होंगे और फोटोग्राफ जो है वो लेटेस्ट होना चाहिए। इसके बाद फ्रेंड्स जो नेक्स्ट स्टेप है वो परीक्षा शुल्क का भुगतान करना है, तो आपको मेक पेमेंट का ऑप्शन मिल जाएगा और आपको जो है पेमेंट Online मोड में जमा करवाना होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स कुछ डॉक्यूमेंट्स भी आपके यहाँ पर अपलोड होंगे, जिसमें देखिए टेंथ का प्रमाण पत्र व अंक पत्र जो कि जन्मतिथि के लिए रहेगा, इंटर का प्रमाण पत्र, स्नातक का प्रमाण पत्र, पीजी डिग्री है तो उसका प्रमाण पत्र, बीएड का प्रमाण पत्र, अन्य शैक्षणिक योग्यता। इसके अलावा अगर आप आवासीय प्रमाण पत्र आपके पास है, एस सी एस टी का सर्टिफिकेट आपके पास है तो वो भी आपके यहाँ पर अपलोड मांगे जाएंगे, जो कि आपको यहाँ पर बताया गया है प्रमाण पत्रों को अपलोड करना वाले सेक्शन में। इसके बाद आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट्स को चेक करेंगे और उसके बाद फाइनल सबमिट यहाँ से कर देंगे। इसके बाद फ्रेंड्स नीचे आने पर आपको यहाँ पर कुछ और इंस्ट्रक्शंस यहाँ पर दिए गए हैं जो कि आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं। अंतिम रूप से आवेदन पत्र जमा कराने के उपरांत एस टेट 2024 का, उसमें फ्रेंड्स कोई भी त्रुटि सुधार करने का मौका आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा, इसलिए आपको ध्यान से फॉर्म को फिल करना है, अप्लाई करना है, कोई भी गलती किसी भी स्टेप में आपको नहीं करनी है।
तो यहाँ पर फ्रेंड्स ये नोटिफिकेशन जो है या शॉर्ट नोटिस जो है वो आपका यहाँ पर जारी हो गया है। आप इस नोटिस को Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर चेकआउट कर सकते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो है वो क्या-क्या है, तो सबसे पहले फ्रेंड्स जो आपका यहाँ पर देखिए जो फॉर्म है वो आपका 14 दिसंबर 2023 को शाम साढ़े चार बजे लिंक आपका एक्टिवेट होगा और इसके लिए जो वेबसाइट है वो आपकी B S E B S TET दो हज़ार चौबीस डॉट कॉम आपकी रहेगी। इसके अलावा जो फीस है वो फ्रेंड्स आपको पेपर के अकॉर्डिंग देनी है, पेपर वन या पेपर टू या दोनों के लिए आप आवेदन करते हैं तो उसके अकॉर्डिंग आपको फीस पे करनी होगी। इसके अलावा फ्रेंड्स जो आपके न्यूनतम उत्तरांक है वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं। एज क्राइटेरिया 21 साल है मिनिमम और ये एक आठ दो हज़ार चौबीस को काउंट किया जाएगा। इसके अलावा फ्रेंड्स ये चीज़ ध्यान रखिएगा कि ऑल इंडिया कैंडिडेट इसमें आवेदन कर सकते हैं और जो पैटर्न है या सब्जेक्ट कोड है वो आपको यहाँ पर दिए गए हैं paper one and paper two दोनों के लिए, और दोनों के लिए जो क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया है वो भी आपको यहाँ पर दिया गया है। तो क्वालिफिकेशन को अप्लाई करने से पहले ज़रूर पढ़ें, क्योंकि क्वालिफिकेशन पढ़ना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि जब आप आवेदन करते हैं तो जो मैंडेटरी क्वालिफिकेशन है वो आप अगर फुलफिल नहीं कर पाएंगे तो आप इसमें आवेदन नहीं कर पाएंगे, तो इसलिए आप ध्यान से इसको ज़रूर पढ़ें। और एस्टेट 2024 का जो फॉर्म का अप्लाई वीडियो है वो फ्रेंड्स चौदह दिसंबर 2023 शाम साढ़े चार बजे आपको फ्रेंड्स अपलोड कर दिया जाएगा। प्रोसेस वैसे सेम रहेगी जो एस्टेट 2023 के लिए था वही सेम अप्लाई का प्रोसेस है, फिर भी 2024 का जो न्यू प्रोसेस का वीडियो होगा वो आपको जल्दी ही अवेलेबल करा दिया जाएगा। तो मैंने यहाँ पर कोशिश की है बिहार विद्यालय परीक्षा समिति पटना माध्यमिक शिक्षा पात्रता परीक्षा Bihar STET 2024 के जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे वो मैंने आपको बता दिए हैं। जैसा मैंने कहा Eligibility कंडीशंस को एक बार जरूर पढ़ लें। अगर आपको इस नोटिस में सही से शार्प शो नहीं कर रहा है तो आप उसके लिए Jobrasta डॉट कॉम पर जाकर भी चेकआउट कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर सारी जानकारी प्रोवाइड आपको कर दी है। तो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी ये अपडेट पसंद आई है, आप चाहते हैं ऐसे ही रेगुलर अपडेट्स आपको लगातार मिल सके, तो इसके लिए लाइक सब्सक्राइब एंड शेयर जरूर कीजिए। बाकी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारा YouTube channel. Thanks for watching.